अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Nauraiz Ali Warraich, advocate high court. में आप सब दोस्तों के लिए बहुत हिट एंड टॉपिक लेके, जैसे कि आप सब दोस्त जानते हैं कि मेरा ये जो यूट्यूब का चैनल है Law and Tax Guidance, ये लीगल मैटर्स जैसे कि फैमिली, क्रिमिनल, सिविल, इन केसेस के साथ साथ टैक्सेशन की सर्विसेज भी, टैक्सेशन के हवाले से मैटर्स मैटर्स भी और लेक्चर्स वगैरह भी मैं दोस्तों से कोशिश करता हूँ कि मैक्सिमम से मैक्सिमम लेवल पे वो आप सब दोस्तों से शेयर करूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त मेरे ये यूट्यूब के चैनल से इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे होंगे। इससे पहले मैं सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे Law and Tax Guidance इस यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली नई अपडेट्स एंड वीडियोज़ आप सब दोस्तों तक पहुँच सकें। दोस्तों, एक हफ़्ता पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, जिस तरह के ये है वो वीडियो इनकम टैक्स रिटर्न के हवाले से, जिसमें कोई प्रॉब्लम आई नॉइज़ की, आवाज़ की, जिस वजह से प्रॉपर दोस्तों को समझ समझ नहीं समझ नहीं पा रहे थे। तो मैंने सोचा कि उसमें एक दोबारा मैं एक इनकम टैक्स रिटर्न के हवाले से एक वीडियो अपलोड करूं जो कि बिज़नेस पर्सनस के हवाले से हो, और क्योंकि नया पोर्टल ओपन हो चुका हुआ है, उसके अंदर नया फॉर्म उन्होंने अपडेट कर दिया है इंडिविजुअल्स के हवाले से, बिज़नेस पर्सनस के हवाले से, ए ओ पीज़ का और इसी तरह कंपनीज़ के हवाले से। तो मैं आप सब दोस्तों के लिए इसी चीज़ को नई बिज़नेस के हवाले से स्पेशली आज डिस्कस करने के लिए आया हूँ। दोस्तों, जैसे कि आप सब जा, दोस्त जानते हैं कि जो इनकम टैक्स के गोशवारे हैं, जो ईयरली हम रिटर्न सबमिट करते हैं इनकम टैक्स की, वो जो वेबसाइट डील करती है F B R dot G O V dot P K, इसमें ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद काफ़ी सारे कॉलम हैं, लेकिन इनकम टैक्स के हवाले से हमने I R S का जो पोर्टल है उसको हमने क्लिक करना है, ओपन करना है, और रजिस्ट्रेशन नंबर जो हमारा I D card number होता है वो आपने ऐड करना है। पासवर्ड जो है आपको at the time of registration F B R issue करता है। लास्ट वीडियो में मैंने मैंने इस, इसका प्रॉपर पूरा डिस्कस किया था। नेक्स्ट वीडियो मैं इंशाल्लाह एक एन टी एन के हवाले से भी बनाऊंगा कि चंद एक अपडेट्स एन टी एन बनाने में भी उन्होंने दिए हैं, तो वो भी मैं वीडियो आप सब दोस्तों से इंशाल्लाह शेयर करता हूँ। दोस्तों, ये जो पोर्टल है ओपन हो चुका है और ये देख सकते हैं आप कि इसके अंदर डेक्लेरेशन का जो फॉर्म है, सबसे पहले तो कोशिश किया करें कि सबसे पहले जब आप ओपन करते हैं तो इनबॉक्स खोल के अपनी चेक करें कि इनबॉक्स के अंदर आपको कोई नोटिस तो नहीं क्या रिसीव हुआ एफ बी आर की तरफ से। अगर कोई नोटिस रिसीव होता है तो कोशिश करें सबसे पहले जो लीगल ओपिनियन, लीगल एक्सपर्ट है टैक्सेशन का, उससे उस नोटिस के बाबत जो है वो उस नोटिस के हवाले से आप डिस्कस करें, शेयर करें।
डिक्लेरेशन आप ओपन करेंगे, सैलरीड पर्सन है तो वो सैलरीड की भी रिटर्न ओपन कर सकते हैं, और यहाँ तक कि जो सैलरीड पर्सन है वो ये नॉर्मल रिटर्न भी ओपन कर सकते हैं। ये देख सकते हैं normal return, individual, A O P और कंपनी, ये तीनों के लिए है जो ये फॉर्म है। इसमें हम जब last year two thousand twenty select करते थे, इस बार two thousand twenty one select करेंगे, ऑटोमेटिकली वो जो है ना tax year tax tax fiscal year जो है ना वो ऑटोमेटिक वो उठा लेगा। दोस्तों ये फॉर्म जो है one forty one four one forty one one एक सौ चौदह सबसेक्शन एक return of income filed voluntarily for complete year, वो उसने जो है ना वो ओपन किया हमारे सामने। इसमें जो बहुत सारी चीज़ें हैं आप देख सकते हैं, कॉलम्स हैं, ये सैलरी के हवाले से कॉलम्स हैं जिसमें भी आप आपकी जो सैलरी है या कोई इस तरह के अलाउंसेज वगैरह आपके लगते हैं तो वो किस तरह करने हैं, इस कॉलम के हवाले से आप जो है वो अपनी रिटर्न सबमिट कर सकते हैं। लेकिन मैं हमेशा जो मुझे कॉल्स भी आती हैं मैं उनको यही कहता हूँ कि ये लेक्चर्स तो हम देते हैं, लेकिन जो हम हैं वो प्रॉपर एक लीगल एक्सपर्ट्स हैं। बेहतर तो मेरी सजेशन आप सब दोस्तों को यही होगी कि कोशिश करें कि प्रॉपर लीगल कंसल्टेंट के ही थ्रू करवाएं। अगर आप उसकी अगर सिर्फ आप उसकी जो देनी है आपने उसको सर्विसेज के चार्जेस देने हैं, उन चार्जेस का अंदाज़ा भी लगाएं तो वो चार नहीं पाँच छः हज़ार रुपये ले लेगा, तो वो बहुत नॉमिनल है। कल को कोई गलती की वजह से कोई पेनल्टी पड़ती है तो वो ज़्यादा पड़ जाती है। तो ये सैलरी का कॉलम था। ये प्रॉपर्टी की तरफ से अगर आपको कोई कैश वगैरह, कोई रेंट वगैरह आ रहा है या कोई आपने शेयर्स वगैरह ऐसे रखे हुए हैं जहाँ पे ये सारी ये वो पूरी कंप्लीट डिटेल है जिसके अंदर भी आपका कोई चीज़ फॉल करती है तो आप लिख सकते हैं। यहाँ से बेसिकली ये इनकम फ्रॉम बिजनेस स्टार्ट हो जाती है। ये जो लोग हैं अक्सर रेंट रेंट लेते हैं तो रेंटल जो इनकम है वो भी एक किस्म एक किस्म की बिजनेस ही है, तो यहाँ पे भी आप वो चीज़ें मेंशन कर सकते हैं। इसी तरह ये बिज़नेस की इनकम है। बिज़नेस की इनकम में दोस्तों देखिए मैन्युफैक्चरर है तो मैन्युफैक्चरर का ये पूरी पूरा जो चेकलिस्ट है इसको कंप्लीट करेगा, इसको फुल फुलफिल करेगा। ट्रेडर है, ट्रेडर और मैन्युफैक्चरर दोनों इसमें अपनी जो ओपनिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस, जो उस पर एक्सपेंसेस आए हैं, जैसे फॉर एग्जांपल वो फ्रेट वगैरह है, ब्रोकरेज है, तो वो तमाम चीज़ें यहाँ मेंशन करेंगे। और अगर कोई इन इस कैटेगरी में फॉल नहीं करता तो वो या अदर्स में भी जाके अपनी इनकम जो है ना वो डाल सकता है, वो भी कोई इशू नहीं है, वो भी जो है ना एफ बी आर इस चीज़ को समझता है। लेकिन यहाँ पे अदर्स में आपको मेंशन करने से पहले कई चीज़ों को मद्देनज़र आपको रखना पड़ेगा कि वो यहाँ पे अदर के हवाले से नोटिस भेज के पूछ भी सकते हैं कि कौन सी ऐसी इनकम है जो आप अदर में डाल रहे हैं, कौन सा ऐसा बिजनेस कर रहे हैं। तीसरी सूरत हाल जो हमारे एक्सपेंसेस हैं, जो हम बिज़नेस कर रहे हैं, बिज़नेस के हवाले से हमने मैनेजमेंट की है, एडमिनिस्ट्रेटिव जो मैनेजमेंट हमने की है, हमारे एक्सपेंसेस फॉर एग्जांपल हमने बीस लाख रुपए टोटल साल में हमने जो है ना वो हमें हमारा टर्नओवर है बीस साल बीस लाख रुपए हमें आया है और बीस लाख रुपए में से हमारे बारह लाख रुपए या तेरह लाख रुपए हमारे एक्सपेंसेस चले गए हैं। तो जो वो एक्सपेंसेस होंगे वो हम यहाँ पे डिफरेंट कॉलम्स में ऐड करेंगे आ, उनके एक्सपेंसेस के मुताबिक, और कोशिश करें कि वो एक्सपेंसेस डालें जो सही हैं, गलत गलत ना डालें, क्योंकि अब एफ बी आर के पास एक्सेस है, वो आपके I D card number के मुताबिक ही आपकी तमाम तर चीज़ों पर वो नज़र रख रहा है। और इसी इसी के साथ साथ ये तो हमारे बिज़नेस के रिटर्न थे वो यहाँ पे क्लोज हो जाती है। इसके साथ जो आप इनकम मेंशन करेंगे वो यहाँ पे कंप्यूटेशन में देखें, आपके जो बिज़नेस से फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिसिटी मीटर लगा हुआ है या कोई चीज़ें लगी हुई हैं, इलेक्ट्रिसिटी मीटर है, पी टी सी एल का बिल बिल आ रहा है, उसके अंदर भी टैक्स डिडक्ट हो रहा होगा, तो वो चीज़ें सेलफोन वाला आएगा तो यहाँ मेंशन करें। और इसी तरह डिफरेंट कॉलम्स हैं जिनके अंदर क्या क्या मेंशन करना है, देख लें। सर्टेन बैंकिंग्स बैंकिंग पे जो पैसे करते हैं वो टैक्स करता है वो यहाँ पे मेंशन करेंगे। मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र पे जो आएगा वो यहाँ डिडक्ट मेंशन करेंगे। और यहाँ पे आप जो फाइनल है कंप्यूटेशन है, कंप्यूटेशन में आपकी जो डिटेल है वो कंप्लीट आ जाएगी। अगर कोई आपकी इनकम ज़्यादा है तो आपने इनकम ज़्यादा बनती है तो आपका जो इस कॉलम में एडमिटेड टैक्स यहाँ पे शो होगा, यहाँ पे जितना भी टैक्स होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, और जो आपने ऑलरेडी जमा करवाया होगा वो यहाँ विद होल्डिंग के खाने में आ जाएगा। ऑलरेडी जो आपका डिडक्ट हो चुका होगा तो वो इस खाने में आएगा विद होल्डिंग के। और आपने जो गवर्नमेंट से अगर ये दोनों अगर विद होल्डिंग ज़्यादा जमा हुआ हुआ है और एडमिटेड टैक्स कम है तो यहाँ पर रिफंडेबल आपका टैक्स निकल आएगा। ये दोस्तों हमारा वन वन फोर वन का फॉर्म था जिसको मैंने Briefly समझाने की कोशिश की। इसी तरह हम वन वन सिक्स में आ जाते हैं। वन वन सिक्स बेसिकली होती क्या है, वन वन सिक्स हमारी वेल्थ स्टेटमेंट है कि हमने पूरे साल में कितना कमाया है, कमाने के बाद हमने कितना हम कितना डिक्लेयर कर रहे हैं, और डिक्लेरेशन के बाद हमारे अपने जो पर्सनल एक्सपेंसेस है वो क्या हैं, तो और उसमें से पर्सनल एक्सपेंसेस के निकालने के बाद हमने क्या बचाया है, और अगर नहीं बचाया तो वो ज़ीरो में आ जाएगा। फॉर एग्जांपल जितने भी आपके वो एक्सपेंसेस वगैरह हुए हैं, एक्सपेंसेस में रेंट आ जाता है, व्हीकल रनिंग मेंटेनेंस है, ट्रैवलिंग है, इलेक्ट्रिसिटी है, वाटर गैस, वन व्हाटसोएवर जो भी है, या हाउस होल्ड अदर एक्सपेंसेस हैं, तो आप इन कॉलम्स को देखते हुए आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इनमें सबसे अहम जो चीज़ है वो ये है कि फॉर एग्जांपल एक बाप बाप है वो कमा रहा है, तो उस बाप ने बाप के को अगर दो बेटे हैं तो उन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन की है, तो जो उन्होंने कंट्रीब्यूशन की है वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। अगर किसी ने लाख रुपए दिया है, किसी ने दो लाख दिया है, तो वो यहाँ पे आप कंट्रीब्यूशन में लिख सकते हैं। इसी तरह पर्सनल एसेट्स हैं, पर्सनल एसेट्स में आप देखें कोई प्रॉपर्टी है या इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपने यहाँ पे मेंशन करनी है। जैसे कैश पड़ा हुआ है आपके पास, इन हैंड कैश है, प्राइस बॉन्ड्स वगैरह हैं, या आप देखें कि कोई प्रॉपर्टी वगैरह है, एग्रीकल्चरल है, इंडस्ट्रियल है, कमर्शियल है, रेजिडेंशियल है, इस तरह ये चीज़ें आप मेंशन कर सकते हैं। ये हमारी ये हमारी जो है वो पर्सनल एसेट्स की या लाइबिलिटीज़ की हमारा हमारा फॉर्म है ये जो ओपन हुआ है।
इसके बाद जो हम यहाँ पे डिक्लेयर करते हैं, डिक्लेरेशन में यहाँ पे बेसिकली हमारा जो आना चाहिए, ये मेन चीज़ है कि ये अनरिकनसाइल्ड अमाउंट हमारी ज़ीरो यहाँ पे आनी चाहिए, ये वो बेसिक मेन कॉलम है। इसके बाद जो हम जो अपने डिक्लेयर करते हैं रिटर्न वगैरह, वो यहाँ पे आके हमारी अनरिकनसाइल्ड होने के बाद क्लोज होती है। तो दोस्तों ये जो पूरे का पूरा प्रोसीजर था, उसके बाद आप प्रोसीजर था, प्रोसीजर से पहले एक जो लास्ट है, लास्ट स्टेप ये है कि हम जब हमारी रिकनसाइल्ड अमाउंट ज़ीरो आ जाएगी तो आप यहाँ पे कैलकुलेट करके, कैलकुलेशन करने के बाद आप ये देखें, हमने कैलकुलेशन मैंने किया तो यहाँ पे ज़ीरो आ गया और ऊपर ये अमाउंट बराबर होगी। कैलकुलेशन करने के बाद यहाँ पे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। वेरिफिकेशन पहले करेंगे और फोर डिजिट का कोड होगा, उसके बाद आप इसको सबमिट कर देंगे। दोस्तों ये हमारी थी रिटर्न, इनकम टैक्स की रिटर्न साल दो हज़ार इक्कीस की, जिसमें जो है वो हमारे ज़्यादातर मोस्टली जो है ना बिजनेस पर्सनस के हवाले से उनको प्रॉब्लम आती है। लेकिन मैं हमातन अपने दोस्तों को, अपने सब्सक्राइबर को सिर्फ यही कहता हूँ कि आप कोशिश करें कि अपने कोशिश करें कि किसी कंसल्टेंट के थ्रू करवाएं, क्योंकि कंसल्टेंट प्रॉपर एक्सपर्ट एक्सपर्टीज़ रखते हैं इन चीज़ों पे, तो वो आपको आने वाले किसी किस्म की हैसल से वो बचा कर रखेंगे। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्तों को आज का टॉपिक पसंद आया होगा। देखते रहें Law and Tax Guidance. मेरे इस law and tax guidance इस यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।